एनालिसिस करेंगे कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में सिल्वर में क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा। डे बाय डे के ऊपर आपको सिल्वर में गिरावट नजर आ रही है। काफ़ी दिन से देखोगे तो आपको डाउन ट्रेंड नजर आ रहा है। तो आने वाले दिनों में कहाँ पे आपको बाइंग करना चाहिए और जिसके ऑलरेडी बाइंग है वो कहाँ पे एवरेज कर सकते हैं, जिसकी सेल की पोजीशन है वो कहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, फ्रेश सेल की पोजीशन बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के अंदर टेक्निकल बेस के ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे mcx सिल्वर मेगा के एनालिसिस करूंगा, उसके बाद डॉलर इंडेक्स mcx उसका भी एनालिसिस करके बताने वाला हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो telegram channel जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis, एकदम फ्री, कोई भी चार्जेस नहीं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लाइव मार्केट में 70,200 के आसपास अभी ट्रेडिंग हो रहा है, डे लो पे जाके ट्रेड होते हुए आपको सिल्वर में देखने को मिल रहा है। इस साल के हाई की बात करूंगा तो 78 के आसपास इसने हाई किया था, लगभग लगभग दिसंबर 2023 के आसपास के बात है। उसके बाद देखोगे तो एक शार्प सेलिंग देखने को मिला था, फिर एक रिट्रेस देखने को मिला 76 के आसपास, लेकिन 76 को भी इसने सस्टेन नहीं किया, फिर एक शार्प सेलिंग मिला और बिल्कुल अभी गिरावट की तरफ ही देखने को मिल रहा है। लेटेस्ट रेजिस्टेंस की बात करूंगा तो एक 73,000 का एक छोटा सा एक रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है। अभी यहाँ पे आ, सबसे बड़े मैं बड़ा व्यू लेके चलूंगा ताकि आपको एक अंदाजा आएगा कि यहाँ पे सिल्वर में क्या हो रहा है। तो पूरा ये साल, इस साल की बात करूंगा तो सिल्वर में 78 के आसपास इसने हाई किया था, उसके ऊपर ये ट्रेड नहीं किया। और डाउन साइड की बात करूंगा तो आपको समझ में आएगा कि इस रेंज में काफ़ी बार इसने 70,000 के रेंज में काफ़ी बार ऐसे हुआ जहाँ पे 70,000 को टच किया और फिर ऊपर जाने की कोशिश किया। तो यहाँ पे एक बार देखते तो यहाँ पे एक बार ऊपर गया, फिर यहाँ पे 70,000 से ऊपर गया, फिर यहाँ से 70,000 से ऊपर गया, फिर यहाँ पे 70,000 से ऊपर गया, इस लेवल पे 70,000 से फिर ऊपर गया, इस लेवल पे 70,000 से ऊपर गया, यहाँ पे भी 70,000 से ऊपर गया और बिल्कुल अभी 70,000 के आसपास ट्रेड कर रहा है। One two three four five six seven, seven time से हुआ जिसने 70,000 के लेवल के आसपास गया और सपोर्ट लेके फिर मार्केट ऊपर गया। अभी ऊपर की तरफ देखोगे तो आपको अंदाजा आएगा कि 78 से लेके 76 के रेंज में कम से कम फोर्थ टाइम ऐसे टच किया, लेकिन उसको ब्रेकआउट नहीं किया। तो आपको ओवरऑल सिनेरियो अभी आपको पता चल गया होगा कि ये 70,000 के नीचे जाना नहीं चाह रहा है और 78 के ऊपर ये ट्रेड जाना नहीं चाह रहा है। तो आपको क्लियर अंदाजा हो गया कि सिंपल 8,000 पॉइंट के बीच में काफ़ी दिन से एनजी सॉरी सिल्वर ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। तो आने वाले दिनों में क्या प्रोबेबिलिटी बन सकती है, तो मेरे हिसाब से अभी आपके लिए एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनता है। 68 से लेके 69 एक रेंज जो है one of the best strong support का काम सिल्वर में आने वाले दिनों में कर सकता है। तो आपको ब्रेकआउट के ऊपर काम करना चाहिए। तो 70,500 आने वाले दिनों में जब तक ये 70,500 के ऊपर ट्रेड नहीं करता तब तक आपको बाई की पोजीशन नहीं बनाना चाहिए, और आपके पास सेल की पोजीशन है तो कंटिन्यू होल्ड करना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से इसका ट्रेंड मुझे नजर आ रहा है तो और एक सेलिंग आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा।
बाइंग आपको तभी करना है, ब्रेकआउट के बाद ही आपको बाइंग करना है। लास्ट वाले काफ़ी वीडियो में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि डाउन आने दीजिए, हर एक एक हज़ार पॉइंट पे गिरावट पे भी आप यहाँ पे सिल्वर में बाइंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जिस तरीके से सेलिंग देखने को मिल रहा है वो आपके लिए क्या है, एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनता है। काफ़ी दिन से देखोगे तो सिल्वर में बहुत बड़ा मूव देखने को नहीं मिला। टोटल तीन हज़ार पॉइंट के बीच में आपको काफ़ी समय से लगभग लगभग डेढ़ से दो महीना हो गया एक साइडवे ट्रेंड होते हुए देखने को मिल रहा है। तो साइडवे ट्रेंड का सबसे बड़ा वजह है एक इक्विटी मार्केट, क्योंकि इक्विटी मार्केट में बुल रन जब चलता है तो कमोडिटी मार्केट से लोग प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट करते और इक्विटी मार्केट में शिफ्ट हो जाते। सेम आपको करेंसी मार्केट में भी देखने को मिल रहा होगा, तो करेंसी मार्केट में भी आपको साइडवे मूवमेंट बिल्कुल लगभग लगभग सिक्स मंथ हो गए, वहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं हो रहा है, बिल्कुल एक जगह पे ही ट्रेड हो रहा है। उसके हिसाब से देखोगे तो कमोडिटी मार्केट में फिर भी ट्रेड हो रहा है। कंपेयर टू देखोगे तो कमोडिटी मार्केट में सेम सिनेरियो सभी कमोडिटी के बड़े अप्लीकेबल होता है, बिल्कुल एक ही रेंज में काफ़ी ज़्यादा अभी ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। बहुत कम मूवमेंट में गोल्ड और सिल्वर में ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। तो आने वाले दिनों में इक्विटी मार्केट में कोई करेक्शन देखने को मिलता है, कोई प्रॉफिट बुकिंग बड़ी करेक्शन देखने को मिलती है, तब यहाँ पे सिल्वर और गोल्ड में आपको बड़ी बाइंग देखने को मिल सकती है। अभी के लिए यहाँ पे सत्तर हज़ार पाँच सौ के ऊपर आपको ट्रेड करना चाहिए, तब तक आपको एवरेज भी नहीं करना चाहिए और बाय भी नहीं करना चाहिए। आपके पास ऑलरेडी पोजीशन है, बिल्कुल होल्ड करिए। डाउन साइड में अगेन आपके लेवल्स के आसपास मतलब 68 के आसपास मिलता है तो आप एक पोजीशन ऐड कर सकते हो। अभी के लिए वो ऐड लेवल नहीं बनता, आपको अभी के लेवल से ब्रेकआउट के ऊपर ही ट्रेड करना चाहिए। तो ये रहेगा आने वाले दिनों में बायर्स के लिए। अभी बात करूंगा यहाँ पे target, in the case market इधर से ही रिट्रेस करता है तो 76 से लेकर 75 का रेंज आने वाले दिनों में सिल्वर में देखने को मिलेगा। इसके ऊपर का रेंज मुझे जो मैंने एक्सपेक्टेड किया था वो रेंज नज़र नहीं आ रहा है। जिस दिन यहाँ से ट्रेंड चेंज होगा उस दिन मैं भी यहाँ पे अगेन एक नया वीडियो लेके आऊँगा और वहाँ पे भी आपको टारगेट सेट बता दूंगा कि कहाँ तक जा सकता है। एंड अभी शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे सत्तर हज़ार पाँच सौ के ऊपर ब्रेकआउट करता है तो 75 के टारगेट के लिए आप पोजीशन होल्ड कर सकते हो। अभी बात करूंगा सेलर्स के लिए, तो सेल की पोजीशन आपको कंटिन्यू करना चाहिए, आपको ट्रेल स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे काम करना चाहिए। तो सत्तर हज़ार पाँच सौ का क्या रहेगा, ट्रेल स्टॉप लॉस रहेगा। जब तक सत्तर हज़ार पाँच सौ के ऊपर ये ट्रेड नहीं करता तब तक आपको यहाँ पे सेल की पोजीशन आपको एग्जिट नहीं करना चाहिए, तब तक आप पोजीशन होल्ड कर सकते हो। डाउन साइड में सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड तक के टारगेट के लिए, यहाँ तक के टारगेट के लिए पोजीशन होल्ड कर सकते हो। अभी जो रेंज निकल के आ रहा है वो एक सपोर्ट का काम कर सकता है सिक्सटी नाइन फाइव हंड्रेड, वहाँ पे भी एक प्रॉफिट बुकिंग करके आप सेल साइड की पोजीशन एग्जिट कर सकते हो या पार्शली प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में सिल्वर में। कंप्लीट जानकारी यहाँ पे देखोगे तो आपको पूरा का पूरा एस पूरा साल भर देखोगे तो बिल्कुल साइडवे ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है सिल्वर में। अभी बात करूंगा यहाँ पे mcx मार्केट के साथ साथ डॉलर इंडेक्स में। तो डॉलर इंडेक्स में आपको ट्रेड करने के लिए one of the best platform में ऑक्टाएफएक्स, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। विदाउट एक्सपायरी से वहाँ पे ट्रेड ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पे एक्सपायरी रहता है और ट्रेड वॉल्यूम ज़्यादा नहीं होने से आपको काफ़ी दिन तक यहाँ पे वेट करना पड़ता है। तो अभी यहाँ पे विदाउट एक्सपायरी से ट्रेड लेते होंगे तो यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है, आप long term short term hold कर सकते हो। अभी यहाँ पे लेटेस्ट यहाँ पे लेटेस्ट यहाँ पे देखोगे तो बहुत बड़ा सपोर्ट निकल के आ रहा है ट्वेंटी टू डॉलर के आसपास। तो ट्वेंटी टू से लेके ट्वेंटी थ्री ये एक रेंज यहाँ पे बनता है। इस रेंज के बीच में आपको यहाँ पे बाई की पोजीशन बनाना है, तो बिल्कुल ब्रेकआउट के ऊपर काम करना चाहिए। जब तक ये ट्वेंटी थ्री डॉलर के ऊपर ट्रेड नहीं करता तब तक आपको बाई की पोजीशन नहीं बनाना चाहिए। इस रेंज में डाउन साइड ही जो सपोर्ट निकल के आ रहा है, अभी ये बिल्कुल ट्वेंटी टू का सपोर्ट है। अभी ये ट्वेंटी टू का सपोर्ट लेता है तो मार्केट के अंदर आपको अगेन यहाँ पे twenty two point five zero पे भी एक बाई की पोजीशन बना सकते हो। तो twenty two point five zero का लेवल्स आने वाले दिनों में ब्रेकआउट लेवल्स रहेगा। Twenty two point five zero के ऊपर आप बाई की पोजीशन बना सकते हो। आने वाले दिनों में twenty three point five zero तक के टारगेट और लंबा समय के लिए आपको ट्वेंटी फाइव तक के टारगेट मिल सकते हैं। अभी जिसके पास सेल की पोजीशन है उसके लिए क्या रहेगा, twenty two point five zero का क्या रहेगा, ट्रेल स्टॉप लॉस रहेगा। बिल्कुल आप स्टॉप लॉस के साथ काम कर लीजिए और यहाँ पे सेल के साइड कंटिन्यू बने रहिए। और विदाउट एक्सपायरी से ट्रेड लेने के लिए one of the best Octa FX link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे अकाउंट ओपन कर लीजिए, या टेलीग्राम आप ज्वाइन करोगे तो वहाँ पे भी मैं लिंक भेजता रहता हूँ। तो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।